चलिए सर आ जाइए, ये सवाल हम बाद में करेंगे, वैसे बड़ा ही आसान सवाल है और एग्जाम में पूछा जा चुका है, लेकिन आ, चलो कर ही लेते हैं, अभी बाद में करेंगे क्योंकि मुझे इसका पूरा फॉर्मूला मैंने बताया था ना, डीओएल के दो फॉर्मूले होते हैं। तो डीओएल का एक फॉर्मूला होता है जब आपका दो साल का डेटा गिवन हो, मतलब दो हज़ार दस और दो हज़ार ग्यारह ऐसे दे, तब वहां पे फॉर्मूला क्या लगता है हमारा, लिख ही देता हूँ चलो। एक डीओएल का और फॉर्मूला आ गया जी, डीओएल का फॉर्मूला होता है हमारा परसेंटेज चेंज कितना है हमारा सत्ताईस ईबीआईटी पच्चीस EBIT, percentage change in EBIT, हाँ उल्टा हो जाता है ये, EBIT divided by percentage change in sales. और सर डीएफएल का क्या हो जाएगा सर, डीएफएल का होगा percentage change in EBT divided by percentage change in EB, EPS बोल लो या ईबीआईटी। यहाँ ईबीटी भी ना पता ही क्या होता है, ईपीएस ही होता है, ध्यान रखना इस बात का। मैं स्लैश करके लिख देता हूँ, स्लैश ईपीएस भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसके बाद ना कुछ कहानी ही नहीं है, शेयर होल्डर का ही पैसा है। तो ये फॉर्मूला हो गया। और combined leverage का तो दोनों के आंसर को मल्टीप्लाई कर दो, या फिर क्या बन सकता है, इन दोनों के फॉर्मूले को जब मिक्स करोगे तो क्या बनेगा आप बताओ, डीसीएल क्या बनने वाला है, क्योंकि ईबीआईटी ईबीआईटी से ईबीआईटी कैंसिल हो जाएगा, तो परसेंटेज, ये डेल्टा है, ये डेल्टा का मतलब चेंज मैथमेटिक्स में यूज करते हैं, ईपी ईपीएस या EBT divided by percentage change in sales. तो साहब ये फॉर्मूला है। इस सवाल को करना इतना आसान है, देखने में बड़ा खतरनाक सवाल लग रहा है ये कि भाई कैसे होगा नहीं होगा, इतने सारे परसेंटेज, और यहाँ पे चार फर्म दे रखा है, चारों का एकदम फटाफट निकाल दो। मैं फर्म एक का निकाल देता हूँ सिर्फ, ए का, ए का डीओएल, सर डीओएल क्या होगा, पच्चीस डिवाइडेड बाई सत्ताईस, खत्म। Sir DFL, sir D DFL क्या होगा, तीस डिवाइडेड बाई पच्चीस, खत्म। Sir DCL, sir DCL क्या होगा, इसको समझाने के लिए मुझे दूसरा डेटा यूज करना पड़ेगा, ऐसा होता क्यों है, मैंने इस क्वेश्चन आ गया तो मैंने बोल दिया बस फॉर्मूले के बेस पे। बाकी जब दो डेटा में चेंजेस, क्योंकि leverages जो होता है operating leverage, वो फिक्स कॉस्ट के बीच में चेंज बताता है, हम आगे देखेंगे धीरे धीरे। इसका क्या हो जाएगा सर, इसका हो जाएगा हमारा सत्ताईस डिवाइडेड बाय, सॉरी
Sales
तीस डिवाइडेड बाय सत्ताईस, तो बताइए क्या क्या आ रहा है,
zero point nine two five
zero point nine two five
one point two one point
कितने, one point two,
last में देखा।
One point one one.
One point, ठीक है। तो एक ये फॉर्मूला हो जाता है हमारा किसका, डीओएल। अब यहाँ एक बच्चे का ना सवाल आ सकता है कि सर अब वन में तो समझ में आता था कि फिक्स कॉस्ट नहीं है, अब जब वन से कम चला गया तो फिर क्या मतलब फिक्स कॉस्ट आ रहा है जा रहा है। तो मैंने कहा कि ये वाले फॉर्मूले तब अप्लाई होंगे जब आपको टू ईयर का डेटा गिवन हो, एक ही कंपनी का दो साल का डेटा गिवन हो। तो पहले साल में तो आपका फिक्स कॉस्ट रिकवरी हो गया ना, उसके बाद फिक्स कॉस्ट का तो सवाल ही नहीं है, वो तो फायदे में माइनस में ही जाएगा अल्टीमेटली, इसलिए वो कम आ गया एक से, ठीक है ना। जब दो साल का मैंने अगर बोला आपको, सपोज करो मैं ऐसे भी सवाल देता, अभी आएगा आगे कि आपका सेल्स ईयर वन में दो सौ है और सेल्स ईयर टू में तीन सौ है और आपका वीसी ईयर वन में चार सौ है और इसमें आपका मान चार सौ की जगह पे लिख देते हैं सौ है और यहाँ हमने दो सौ, तो ये पूरा ऐसे डेटा तैयार करके देगा। तो सबसे पहले आपको पता चल गया दो साल का डेटा है तो वो फॉर्मूला नहीं लगेगा कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स वाला। तो अब जैसे हम कंट्रीब्यू, क्योंकि इसने डायरेक्टली दो साल के बीच में क्या बदलाव हुआ वो दे दिया। अब मैं ऊपर पूछूं बताओ चेंज इन सेल्स कितना, बोलोगे सौ रुपए, तो वो आपको करके दे रहा है, एक स्टेप इसने खा लिया बीच में, इसलिए मैं चाह रहा था कि मैं वो बताऊँ जहाँ पे एक स्टेप और इन्वॉल्व हो जाए, ठीक है। तो आने वाले क्वेश्चंस में दिख सकता है ऐसा आपको। चलिए आपने ए पार्ट निकाल दिया, अब बी पार्ट आपका होमवर्क, सी पार्ट आपका होमवर्क, डी पार्ट आपका होमवर्क, सिर्फ कैलकुलेटर पे करना है और तो कुछ करना नहीं है, ये आपका रहेगा होमवर्क में। आगे बढ़ जाए सवाल में। चलिए कहता है X corporation estimates that the new product of break even point. एक मिनट रुकिए, इसको हम बाद में करेंगे क्योंकि ब्रेक इवन पॉइंट आ गया।
वो इन्वेस्टमेंट अच्छा आएगा।
चलो साथ के साथ चलेंगे, एक साथ चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है इसका ब्रेक इवन पॉइंट आ गया, unit sold 14 per unit and cost of accounting departmental currently identify variable 9 per unit. कहता है भैया सेलिंग प्राइस जो है वो है चौदह रुपए का और वेरिएबल कॉस्ट है वो नौ रुपए का। Calculate the degree of operating leverage if sales volume 2500। अगर हमारा सेल्स क्या हो सर 2500 हो तो आप निकालिए डीओएल, ठीक है। अगर सेल्स हो 3000 तब भी निकालिए। व्हाट विल बी द आपका, व्हाट विल यू आप from degree of operating leverage at the sales volume 2500 क्या होगा, और 3000 पे डिफरेंस एनी। तो कहता है what do you infer from the degree of, मतलब क्या फर्क पड़ेगा इन दोनों पे। तो सबसे मजे की बात यहाँ पे आप देखोगे ना, तो एक यहाँ पे आपको एक चीज और दे रखी है, दैट इज क्या दे रखा है, ब्रेक इवन पॉइंट। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ ब्रेक इवन पॉइंट कितने दे रखे हैं, 2000। और इसने बार बार हमसे एक ही बात पूछी है, operating leverage बताओ, operating leverage बताओ, operating leverage बताओ। और मैं यही कहूँगा operating leverage तब तक नहीं जान पाएंगे हम जब तक हमारे पास क्या ना हो, हमारे पास जब तक या तो ईबीआईटी हो, अगर ईबीआईटी नहीं है तो फिक्स कॉस्ट होना बहुत जरूरी है। पिछले वाले क्वेश्चन में तो ईबीआईटी था, यहाँ पे नहीं था। तो ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला क्या होता है, break even point. Sir break even point का फॉर्मूला होता है fix cost divided by CPU यानी कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अगर इन केस आपको नीडेड है यूनिट में, और सर ब्रेक इवन, हालांकि ये यूज नहीं होगा सेमेस्टर 6 में, तो पता नहीं आ, दसियों फॉर्मूले मैंने करवा दिए सेमेस्टर 5 में, मार्जिनल कॉस्टिंग पीवीआर है, वहां तो ब्रेक इवन ब्रेक इवन ही चलता रहता है। तो ब्रेक इवन पॉइंट अगर आपको रुपीस में चाहिए तो होता है हमारा fix cost divided by profit volume ratio, divided by profit volume ratio into में 100। अब सर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो यहां तो सर हमें कुछ बताना नहीं है, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट क्या होता है ये बता देते हैं, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में सीपीयू लिख दूं क्या। सीपीयू क्या होगा, CPU is equal to selling price SPU, SPU मतलब सेल्स पर यूनिट माइनस में वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, ठीक है। इसको माइनस कर दो, जैसे हमारे वाले सवाल के अंदर तो साफ साफ दिख रहा है छह रुपए है और छह रुपए से हम निकाल पाएंगे, लेकिन सर पीवीआर क्या होता है, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो को मैं कह रहा हूं पीवीआर। पीवीआर होता है हमारा सर क्या, contribution divided by sales into में 100। मैं इस दोनों फॉर्मूले से इस सवाल को मैं करके दिखा दूंगा, ठीक है ना, जिससे कि आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग जाए। आपके आप वाला अभी हालांकि होना ये वाला यूज है, मैं इसको भी इस पे अप्लाई करके दिखाऊंगा ताकि आपको पता चल जाएगा सर ये है क्या और कैसे बन रहा है। दोनों में सेम ही आता है, ऐसा नहीं कि अलग अलग आएगा। चलिए अब सबसे पहले तो हमें ये दे रखा है यूनिट के टर्म्स में, किसमें दे रखा है ये, यूनिट्स के टर्म्स में। जब आपको यूनिट्स के टर्म में दे रखा है तो फॉर्मूला तो यही लगाना पड़ेगा। अगर रुपीस के टर्म्स में देता तब हम इस फॉर्मूले के ऊपर आते, समझ रहे हो बात। तो सर यूनिट के टर्म्स में दे रखा है तो हम इस क्वेश्चन को चलिए जी यहाँ करते हैं, बड़ा छोटा सा सवाल हो जाएगा ये। सर ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है तो क्या लिखें, ब्रेक इवन पॉइंट की जगह पे 2000 लिख लें, is equal to fix cost की जगह पे एफसी छोड़ दें, और आपको चाहिए सीपीयू। सीपीयू कितना आया आपका, 14 में से 9 गए, तो क्या यहाँ पे एफसी निकाल पाओगे? एफसी इज इक्वल टू क्या आ गया,
ये पाँच।
5 है, 5, तो एफसी क्या आएगा हमारा 10,000। अगर सर, अगर ये चीज आपको रुपीस में होता तो कैसे करते हैं, रुपीस में होता तो ये पता है कितना होता, 2000 मल्टीप्लाई बाय 14 होता आपके पास, जो कि होता इन टर्म्स ऑफ अट्ठाईस। और सर ब्रेक इवन पॉइंट होता क्या, ये तो बताई नहीं। ब्रेक इवन पॉइंट वो लेवल है जहां पे नो प्रॉफिट नो लॉस होता है। एक बार मैं स्टेटमेंट बना के दिखाऊं क्या? चलो, नो प्रॉफिट नो लॉस का मतलब क्या है, मान लो यहाँ पे सेल्स क्या होगा सर, सेल्स होगा आपका 2000 यूनिट इंटू में 14 यानी 28,000। तो सर वीसी क्या होगा यहाँ पे, 2000 यूनिट इंटू में 9 यानी कितने हो गए 18,000। तो बचे कितने कंट्रीब्यूशन, 10,000। और एफसी कितना निकला हमारा, 10,000। तो प्रॉफिट क्या आया, हाँ, तो इसी को ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं हम, जहां पे सिर्फ हम वेरिएबल कॉस्ट तो रिकवर हो गया, फिक्स भी रिकवर हो गया। और ये वो लेवल होता है इंडस्ट्री के अंदर जबकि एक बिजनेसमैन को अपने बिजनेस को आगे चलाते रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि बंद करके भाग जाना चाहिए। और चलाते हैं, भाग तब जाते हैं जब लॉस हो जाता है उसको, ठीक है। अगर यही चीजें अब देखो यहाँ पे आपका, अगर मैं देखूं तो ब्रेक इवन सेल्स अगर पूछूं तो ब्रेक इवन पॉइंट पूछूं यूनिट के टर्म्स में तो है कितना हमारा 2000, और अगर मैं ब्रेक इवन पॉइंट पूछूं सेल्स के टर्म्स में तो कितना है, 28,000 है। तो अब 28,000 से भी एक बार निकाल के दिखा देते हैं। ये वैसे फालतू की बातें मतलब के चैप्टर से रिलेटेड है, लेकिन क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं बोलूंगा मैं, एक्स्ट्रा बातें बता रहा हूं ताकि कई बार क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा आ जाता है आउट ऑफ बॉक्स, लगेगा कि भाई हाँ करा दिया। वैसे मैं इतना बता दूं कि जितना हम करके जाएंगे, बुक के एक एक क्वेश्चंस करके जाएंगे, 10 ईयर के एक एक क्वेश्चंस करके जाएंगे, अगर आपका पेपर शुरू से सारी चीजें करोगे तो मैं गारंटीड बोलता हूं आपका 2.5 या 2 घंटे में आपका पेपर खत्म, उससे ज्यादा बढ़ेगा ही नहीं। कॉर्पोरेट वाला हाल नहीं होगा कि टाइम खत्म हो गया लेकिन पेपर नहीं खत्म हुआ, वो चल ही रहा है, उसके अंदर कुछ कुछ रह गया, बैलेंस शीट रह गया, ये रह गया। और इसका पेपर बहुत सिंपल, मतलब सिंपल तो नहीं कहूंगा, पेपर टफ होता है लेकिन आंसर्स बड़े शॉर्ट्स होते हैं। जैसे ये क्वेश्चंस एग्जाम में आए हुए हैं इस टाइप के क्वेश्चंस, जब मैं 10 ईयर पे आऊंगा, कितने नंबर का, 10 नंबर का, कितना समय लगना, बिल्कुल भी समय। पिछले वाला क्वेश्चन करा था ईबीआईटी डबल हो जाए, 18 नंबर का क्वेश्चन है, तो ज्यादा समय नहीं लगता इसमें। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं कहूँ पीवीआर निकालना पड़ेगा सर, पीवीआर क्या कह रहा था, सेल्स कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन क्या आ गया हमारा 10,000 और डिवाइडेड बाय सेल्स कितना है, इंटू में 100 करेंगे तो कितने परसेंट आ गए, 28%।
ये आ गया पैंतीस पॉइंट इकहत्तर परसेंट, ये पीवीआर आ गया। अब चलो ब्रेक इवन पॉइंट ऐसे लेके चलो, तो ब्रेक इवन पॉइंट हमें पता है कितना है, अट्ठाईस हजार, एफसी नहीं पता, एफसी रख दो, और divided by zero point three five seven one, मतलब परसेंटेज है तो पॉइंट हटा दिया मैंने। इसको सीधा मल्टीप्लाई करो अट्ठाईस हजार से तो आपका रिजल्ट वही आएगा। तो nine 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 nine, यानी अल्टीमेटली देखो यहाँ भी फिक्स कॉस्ट कितने आ गए, दस हजार। तो अगर रुपीस के टर्म्स में दे रखा हो तो आपको किसकी मदद लेनी पड़ेगी, पीवीआर की, और यूनिट के टर्म्स में दे रखा है तो किसकी मदद लेनी पड़ेगी, सीपीयू की। क्वेश्चन में पूरी जान डालने के लिए सिर्फ एक ही और एक ही बात थी कि भैया तुम्हें पहले फिक्स कॉस्ट निकालना है। जहां आपने फिक्स कॉस्ट निकाला, तुम किसी भी लेवल का पूछ लो, हम सब लेवल का ब्रेक इवन पॉइंट बता सकते हैं, क्योंकि हर लेवल पे फिक्स कॉस्ट क्या रहने वाला है, कांस्टेंट। तो बोलता है भैया तुम एक बार पच्चीस सौ लेवल पे निकाल के दिखाओ और एक बार तीन हजार लेवल पे निकाल के बताओ, और बताओ क्या डिफरेंस आ रहा है और क्या प्रो क्या को मतलब कि क्या होंगे इसके, कुछ थोड़े से कमेंट करके बता दो ताकि हमें अच्छा लगे। तो भाई सिंपल सी बात है, ऐसे सिचुएशन में दो चीजें थी यहाँ पे, एक है हमारा पच्चीस सौ यूनिट पे और एक है, तो सबसे पहले सेल्स बता दो। तो सर सेल्स कितने रुपए, चौदह रुपए था, तो पच्चीस सौ इंटू चौदह हो जाएगा। सेल्स अगर बताओगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड इंटू में फोर्टीन हो जाएगा ना, पैंतीस हजार। ऐसे ही तीन हजार पे निकाल लो, फोर्टी टू थाउजेंड माइनस क्या कर दो सर, वीसी कर दो। वीसी क्या हो जाएगा सर, पच्चीस सौ इंटू में नाइन था,
Twenty two five hundred.
Twenty two five hundred, और ऐसे ही तीन हजार इंटू में नाइन ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे क्या निकल के आ गया सर, कंट्रीब्यूशन। तो कितने आ गए, पैंतीस हजार, बारह हजार पाँच सौ, और यहाँ बयालीस हजार,
बारह हज़ार पाँच सौ। पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हजार। ठीक है, अब इसमें से क्या माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे fix cost. Sir fix cost कितना है हमारा, पीछे निकाला ना अभी आपने, तो दोनों लेवल पे तो दस ही हजार होगा, तो पच्चीस सौ यहाँ पे आ गया ई बी I T और पाँच हजार यहाँ पे आ गया ई बी I T. अब डी यू एल क्या नहीं निकाल सकते आप? बिल्कुल निकाल सकते हो। तो बारह पाँच सौ डिवाइडेड बाय पच्चीस सौ यानी पाँच, क्योंकि फिक्स कॉस्ट बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, सेल्स के कंपेरेटिवली देखो कितना है। और यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह हज़ार डिवाइडेड बाय पाँच हज़ार तीन, तो भैया इसका तीन है। अब मैं पूछूं कि बताओ दोनों में से अगर दोनों लेवल की हम बात करें तो दोनों में से बेटर कौन सा है, तो मैं बोलूँगा ये वाला ज़्यादा बेटर है, क्योंकि सेल्स जैसे जैसे बढ़ेगा ना आपका डीओएल कम होता जाएगा। आप मैं बोलूँ चलो आप तीन हज़ार की जगह पे आप दस हज़ार पे निकालो तो शायद डीओएल देखना पॉइंट्स में आ जाएगा। दस हज़ार पे निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, अगर चौदह तो एक चालीस, और ये कितना आ जाएगा हमारा नब्बे हज़ार, तो ये कितना बचेगा पचास हज़ार, और माइनस करोगे दस हज़ार तो बचा कितना छियालीस हज़ार। अब निकालो देखो, अब पॉइंट्स में आ जाएंगे आपके पचास हज़ार डिवाइडेड बाय चालीस हज़ार, तो देखो वन पॉइंट टू फाइव आ गया। और सेल्स बढ़ाएंगे क्योंकि फिक्स कॉस्ट बढ़ता जा रहा है। अगर मैं दस बीस हज़ार सेल कर दूं, तीस हज़ार सेल, जैसे जैसे सेल्स बढ़ाऊंगा कम होता रहेगा, और सेल्स घटाऊंगा तो मेरा बढ़ता रहेगा। यानी क्या सीख मिल रही है इससे? इससे हमें यही पता चल रहा है कि भाई अगर तुमने सेल्स तुम्हारी घटी तो तुम्हारे लिए इतनी बड़ी आफत आने वाली है जिसका तुम सोच भी नहीं सकते, और सेल्स बढ़ने के बाद तुम्हारा प्रॉफिट बड़ा तेजी से बढ़ेगा भाई, बहुत तेजी से। अब देखो ना, हमने सेल्स को यहाँ पे प्रॉफिट कितना बढ़ गया हमारा, इतना। यहाँ से देखो यहाँ प्रॉफिट जंप कितने टाइम हो गया, ज्यादा हो गया ना, पंद्रह से सीधा पचास, तो लगभग लगभग आपका मान लो थ्री से ज्यादा हो गया। लेकिन सेल्स हमने उतना ज्यादा नहीं बढ़ाया जितनी तेजी से हमारा प्रॉफिट बढ़ेगा। तो वो चीजें यहाँ पे बताया जाता है। तो क्वेश्चन में क्या बोल रहा था ये, मैंने यहाँ पे बताया क्वेश्चन में क्या कहता है, व्हाट do you the आपका infer from the degree of operating leverage at the sales level volume पच्चीस सौ तीन सौ and their difference if any. बोला हाँ बिल्कुल है ना डिफरेंस, क्या डिफरेंसेस है जो मैंने आपको बताया। और यही चीज आप किताब, किताब में देखोगे तो किताब में छोटी सी लाइन लिख देगा वो, पता नहीं लिखा है नहीं लिखा आपकी किताब में। हम कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं, चार, चार का आंसर भी एक किताब थोड़ा सा ना, ये बड़ा अटपटा किताब है आपका ये, इधर उधर देता है। हाँ ये लिख रखा है at the volume three thousand rupees, वो थोड़ा लिखा है कि बीस परसेंट सेल्स इंक्रीज होगा, हंड्रेड टाइम फाइव टाइम हो जाएगा, थ्री थाउजेंड पे हमारा थ्री टाइम हो जाएगा, there will be change in the sales. तो एक उसने समरी बना के लिख दिया, तो यही चीज पूछ रहा है, कहता है at the sales volume of three thousand the operating operating profit is five thousand which is double from the, पहले से कितना हो चुका है हमारा डबल, देखा था हमने पच्चीस सौ से सीधा पांच हजार हो गया था। Become the fact the operating leverage five time और पच्चीस सौ लेवल है twenty percent in sales volume. हमने कितना बढ़ाया सेल्स वॉल्यूम में, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही बढ़ाया, ईबीआईटी डबल हो गया। The operating profit increase by hundred percent, लेकिन प्रॉफिट बढ़ गया इंक्रीज हंड्रेड परसेंट से, तो हमने क्या करा फाइव टाइम्स हो गया, यानी ट्वेंटी परसेंट हमारा सेल्स बढ़ा है। The level of three thousand the three times, तो वही चीजें बार बार घुमा के बोलता रहेगा, उसको थोड़ा सा आप अपने लैंग्वेज में सिंपली करके लिख सकते हैं एग्जाम के अंदर। क्लियर है यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट? सर चौदह सौ नहीं है, चौदह है, क्या कह रहे हैं बच्चे?
हाँ फोर्टीन हंड्रेड नहीं बोला मैंने, फोर्टीन ही बोला है अक्षित सर। आई बैक
पीछे शायद
मैंने पीछे, अच्छा ये
आंसर सही निकला है।
हाँ वो तो आप बता रहे थे, वो लिख रहा था ना मैं। ठीक हो गया अब, ठीक है सर। डाउट भी पढ़ो, डाउट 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 डाउट, किसका डाउट है? डाउट। फिक्स कॉस्ट समझा दो एक बार। फिक्स कॉस्ट कैसे निकाला, ये देखो fix cost, fix cost formula ये है, मैं यहाँ पे भी निकाल के दिखाता हूँ आपके लिए। फॉर्मूला ये है, तो हमें ब्रेक इवन पॉइंट दे रखा था, तो इसकी जगह मैंने रख दिया break even point, that is 2000। Fix cost की जगह पे आपने रख दिया फिक्स कॉस्ट, ठीक है, छेड़खानी नहीं करा। Contribution per unit, contribution per unit का फॉर्मूला है सेल्स माइनस वेरिएबल, तो बचा यहाँ पे कितने, आप 14 में से 9 करोगे तो 5, तो आप इसको जब सॉल्व करोगे इक्वेशन को तो आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, फिक्स कॉस्ट आ जाएगा। ये फॉर्मूला है।